क्वेश्चन दिया है, राजू की आय उसकी व्यय से 20% अधिक है। यदि उसकी आय में 60% की वृद्धि होती है और उसकी व्यय में 70% की वृद्धि होती है तो बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी? मान लेंगे राजू की व्यय सौ रुपये है और उसकी आय व्यय से 20% अधिक है तो आय हो जाएगी एक सौ बीस रुपये, तब बचत हो जाएगी इसकी बीस रुपये की। यदि उसकी आय में साठ प्रतिशत की वृद्धि होती है, आय है एक सौ बीस रुपये, साठ प्रतिशत की वृद्धि हो रही है तो एक सौ बीस का एक सौ साठ प्रतिशत निकाल लेंगे तो आय हो जाएगी एक सौ बानवे रुपये। और उसकी व्यय में सत्तर प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, सत्तर प्रतिशत की वृद्धि हो रही है तो सौ का एक सौ सत्तर प्रतिशत निकाल लेंगे तो व्यय हो जाएगी एक सौ सत्तर रुपये, तब उसकी बचत हो रही है बाईस रुपये की। तो बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी हो रही है? पहले बचत हो रही थी बीस रुपये की, अब हो रही है बाईस रुपये की, दो रुपये अधिक की बचत हो रही है। दो बटे कितने में हो रही है? बीस रुपये में, बटे बीस कर देंगे, गुणा सौ कर देंगे, सॉल्व कर लेंगे इसे, बीस से भाग दे देंगे सौ में, पाँच, पाँच का गुणा कर देंगे दो में, दस प्रतिशत, तो उसकी बचत में दस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।